हेलो वेलकम बैक. आज का लेक्चर है numerical based on star delta conversion, है ना। कि इससे पहले हमने देखा star delta कन्वर्जन का एक्चुअली होता क्या है, star delta कन्वर्जन किस तरीके से कन्वर्ट होते हैं, चाहे वो रेजिस्टेंस के फॉर्म में हो, चाहे इंडक्टर के फॉर्म में हो या कैपेसिटर के फॉर्म में हो। याद होना चाहिए, आपके मेमोरी में होना चाहिए चीज़ें, हमेशा ध्यान रहे। चलिए अगर नहीं मेमोरी में आए मैं एक बार फिर बता देता हूँ, एक का बताता हूँ, दूसरा आपको पता होना चाहिए। देखिए अगर आप कहते हो कि सपोज that delta से स्टार्ट करना है, डेल्टा से स्टार्ट करना है, तो दिमाग में जैसे आई डेल्टा से star, D for delta, D for division, मतलब डेल्टा से स्टार वाले में डिवीजन पहले करना है। और अगर समान वैल्यू होता है तो कितना से डिवीजन करना है, थ्री से। समान वैल्यू होता है तो कितना से डिवीजन करना है, थ्री से, है ना। ये चीजें आपको पता होना चाहिए। तो देखिए किसमें कितना से डिवीजन होना चाहिए, कितने से मल्टीप्लाई होना चाहिए, समझिएगा। अगर डेल्टा टू स्टार करना है तो डिवीजन दिमाग में हो, यानी आर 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 होगा तो आर बटा थ्री, एल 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 होगा तो एल बटा थ्री, और सी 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 होगा तो उसका थ्री सी उल्टा चलता है, है ना। तो आप उसका रिवर्स वाला में तो आराम से कर सकते हैं। तो याद हो गया चीज़ें, तो इस चीज़ का भी ध्यान रहे, मेमोराइज होना चाहिए। कल के लिए हम नहीं रखेंगे किसी चीज़ को, आज हमने समझना है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, if a delta connected circuit having each resistance 27 ohm, एक डेल्टा कनेक्टेड सिस्टम है जिसका हर एक एलिमेंट का रेजिस्टेंस का मान है 27 ohm. If it is reconnected, अगर उसको रिकनेक्ट किया गया, डेल्टा से हटा के रिकनेक्ट किया गया, कैसा किया गया, स्टार सर्किट में कनेक्ट कर दिया गया, then what will be each element value in ohm. Ohm के अंदर अब उस ईच एलिमेंट का वैल्यू क्या होगा, जबकि पहले जो था वो एक डेल्टा कनेक्टेड सिस्टम था। यानी यहाँ भी इसका मान है 27 ओम, यहाँ भी इसका मान है 27 ओम, और यहाँ भी इसका मान है 27 ओम। एक चीज और ध्यान रखिएगा, किसी स्टूडेंट ने बोला कि सर फास्ट कराते हो, देखो फास्ट नहीं कराते, ये जेन्युइन है, इतना तो आपको पिकअप करना पड़ेगा। और नहीं भी किसी को लगता है ना स्लो है, तो आप जब कॉर्नर में जो वीडियो देख रहे हो ना, उसके कॉर्नर में देखना थ्री डॉट्स होंगे, है ना, थ्री डॉट्स पे क्लिक करना, नीचे सेटिंग आ जाएगा, और वहाँ पे स्पीड घटाने बढ़ाने, नॉर्मल के कंडीशन में आप वहाँ कम कर लो, है ना, और किसी को और ज़्यादा स्पीड चाहिए तो बढ़ा सकते हो, स्पीड वहाँ से बढ़ जाता है। जैसे कि वीडियो की क्वालिटी घटती बढ़ती है, वैसे ही आपका स्पीड भी घट जाता बढ़ जाता है, तो आप वहां से कर सकते हो, ठीक है ना। चलिए यहाँ पे मैं बोल रहा हूँ ईच एलिमेंट कितने हैं, 27 ओम का, रिकनेक्ट कर दिया गया किसमें, स्टार कनेक्टेड सिस्टम में, स्टार कनेक्टेड सिस्टम में इसको रिकनेक्ट कर दिया। तो अब क्या हम फॉर्मूला लगाएंगे क्या? अगर लेंदी प्रोसेस से बनाना है, जो पहली बार कर रहे हो वो तो कर सकते हो, लेकिन जब हम ट्रिकी कल बताए थे पहले वो भी बता देता हूं आपको। पता है जब डी टू एस जाता है यानी डेल्टा से स्टार जाता है तो डिवाइड सब, समान वैल्यू के केस में डिवाइड सब। अब अगर यही समान नहीं होता तो फॉर्मूला अपने को लगाना पड़ता, लेकिन जब समान नहीं है, समान है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, डिवाइड सब, मतलब बटा सत्ताईस बटा तीन कर दीजिए, सत्ताईस बटा तीन, यहाँ भी सत्ताईस बटा तीन, यहाँ भी सत्ताईस बटा तीन, इसका मतलब nine ohm, nine ohm, nine ohm, each element nine ohm का बनेगा। Clear, nine ohm is a right answer. Clear, यहां से आपका आंसर क्या हो गया, नाइन ओम। तो फट से बनाइए, कब बना, जब हम कंक्लूजन जान रहे थे, कल हमने आपको जो कराया था। चलिए आज वाली चीजों में देखते हैं कि हाउ टू सॉल्व, सॉल्यूशन के प्रोसेस से अगर करना है तो आपको कैसे करना है, आपको फॉर्मूला फिर आना चाहिए। फॉर्मूला क्या था, अगर डेल्टा से स्टार किसी को बनाएंगे तो डिवाइड सब, तब भी हमने बोला था डिवाइड सब दिमाग में रखना है। तो अगर इसके ईच एलिमेंट का मान हम रख देते हैं, मान लो आर ए, इसको आर बी, हालांकि निकलेगा सब वही, पर एक एलिमेंट लेके चलना पड़ेगा ना, आर सी। तो मैं मान बोलता हूँ आर ए का फॉर्मूला अगर निकालना है तो हम जानते हैं जब ये वाला एलिमेंट निकाल, जब बीच में इसको उठा के रखिएगा, ये निकालना है तो इन दोनों का गुणनफल और डिवाइड सब, सबका सम, इसका मतलब सत्ताईस गुना सत्ताईस, ये और ये का गुणनफल और सब का जोड़ का डिवीजन, मतलब सत्ताईस प्लस सत्ताईस प्लस सत्ताईस, इसका मतलब सत्ताईस गुना सत्ताईस तो है ही, और यहाँ कितना हो गया सत्ताईस, मतलब थ्री इंटू सत्ताईस हो गया क्या, बोलिए हो जाएगा कि नहीं ये सत्ताईस, एक सत्ताईस से ये कैंसिल, ट्वेंटी सेवन से कैंसिल आउट, तो नौ थ्री सत्ताईस यानी नाइन ओम का ईच एलिमेंट निकल जाएगा। अगर आर ए इतना निकला तो बताइए आर बी कितना निकलेगा, अलग निकलेगा क्या, जबकि सब एलिमेंट सेम है, सब एलिमेंट सेम है तो आर बी भी आप निकालेंगे तो नाइन ओम ही निकलेगा और आर सी भी निकालेंगे तो नाइन ओम ही निकलेगा। तो यही फर्क होता है सेमेस्टर का और जो हम सेमेस्टर वाले एग्जाम में बच्चों को पढ़ाते हैं या पढ़ते हैं तो वहाँ क्या करते हैं बच्चे, सॉल्यूशन प्रोसेस से जाता है ना, लेंदी बनाने के लिए। लेकिन वही कंपटीशन में पूछ दे, सेम क्वेश्चन कंपटीशन में पूछा जाता है, ठीक है ना, तो वहाँ पे फटफट करना पड़ेगा। ये कब, जब आप ये सब चीज़ जानते हैं, आप यहाँ पे पढ़ लिए होते हैं, यहाँ पे फटाफट लगाते हैं, तो यही डिफरेंस होता है कंपिटेटिव में और आपके थियोरेटिकल पेपर्स के अंदर। चलिए तो ये चीज़ें हो गई। अब हम बात कर सकते हैं यहाँ पे कि किस तरीके से आगे क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। यहाँ तो आई होप किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके डिस्प्ले पे। देखिए हमने बस डाटा का कुछ वैल्यू चेंज किया है, डाटा सेम है, बस नाम चेंज किया। इफ ए स्टार कनेक्टेड, यहाँ डेल्टा था वहाँ star connected circuit having each element, इस बार 27 ओम है। If it is connected reconnected into delta, अगर इसको डेल्टा में कनेक्ट कर, कन्वर्ट कर दिया जाए, then what will be each element value of in ohm में। तो अब, अब की क्या है, पहले से आपको डाटा क्या दिया हुआ है, स्टार कनेक्टेड सिस्टम में, है ना। ये तो पुराना वाला सर्किट था, पहले से आपको गिवन है स्टार कनेक्टेड सिस्टम में और डेल्टा में आपको निकालना है। चलिए पहले से स्टार कनेक्टेड सिस्टम है और डेल्टा में आपको निकालना है। चलिए ये जो गिवन क्वेश्चन है कुछ इस तरीके से दिया हुआ है, देखिएगा आपको दीवन गिवन है ऐसा, है ना, और बनाना है इसको ऐसा। इसका हर एलिमेंट दिया हुआ है सत्ताईस, है ना। तो जिस तरीके से उसमें कन्वर्ट किया सब एलिमेंट को तो सत्ताईस बटा क्या हो गया था, तीन, यानी नौ नौ हो गया था। तो इसमें क्या होगा, जब स्टार को जब डेल्टा में बदल दिया जाए तब क्या होगा डाटा। तो हमने ये भी बताया था जब स्टार को डेल्टा में बनाएंगे तो रेजिस्टेंस हो तो थ्री आर है तो इसका तो थ्री आर हो जाएगा। यहाँ पे क्या हो जाता था, थ्री इंटू ये वैल्यू सत्ताईस, यहाँ भी थ्री इंटू सत्ताईस, ये थ्री इंटू सत्ताईस यानी इक्यासी ओम दिखेगा, यहाँ भी इक्यासी ओम दिखेगा और यहाँ भी इक्यासी ओम दिखेगा, ठीक है ना। ये कब है, जब हम जान रहे हैं ऑलरेडी, ये सब का बेसिक फंडा ऑलरेडी हम जान रहे हैं, ठीक है ना। ये तब होगा आपके लिए, ये बेसिक फंडा हम जान रहे थे तभी ये तुरंत हमने कर दिया कि तीन गुना हो जाता है। अब देखो यहाँ पे क्या है, बहुत दिमाग लगाने के लिए बहुत चीज होना चाहिए। S to star to delta कर रहा हूं और डेल्टा टू स्टार के लिए हमने बोला था क्या करना है, डिवाइड सब, डिवाइड सब। तो यहाँ पे ये ट्रिक था, जो भी आर होता था उसमें डिवाइड कर देते तीन से। अब यहाँ पे यहाँ भी कुछ बच्चे दिमाग लगा सकते हैं, सब डिवाइड, ये याद मत रख लेना, सब डिवाइड तब भी तो चीजें वही आ गया चीजें, है ना। तो कुछ चीजों को प्रैक्टिस भी करना होता है कि क्या है। अगर हमने डी टू एस में बोला था डिवाइड सब कर देना है तो फॉर्मूला वाला में सबको डिवाइड करते थे, और डिवाइड वर्ड जैसे ही आ गया शुरू में तो डिवाइड जब भी समान वैल्यू होगा तो star delta से स्टार में जाएंगे तो आर बटा थ्री कर देंगे, यानी एल बाई थ्री कर देंगे, ऐसा कंडीशन होगा। तो ये डिवाइड सब, डिवाइड पहले आया है, है ना, इसीलिए ऐसा चीज कहा जा रहा है। नहीं तो एस टू डी में भी बच्चा कहेगा सर सब डिवाइड, बात तो ये डिवाइड सब या डिवाइड सब, है ना, डिवाइड सब या सब डिवाइड। तो लॉजिक जो होते हैं ट्रिकी चीजों को भी रखने के लिए दिमाग में थोड़ा सा दिमाग चाहिए। ऐसा नहीं कि हर चीज ट्रिक में ही समावेश होता है, एडजस्ट होता है, ट्रिक को भी एडजस्ट करने के लिए थोड़ा सा दिमाग तो चाहिए, ठीक है ना। तो ये दिमाग में हमेशा रहे, डी टू एस में डिवाइड सब, तभी याद रहेगा, नहीं तो फॉर्मूला को हर दस दिन पे आपको याद करने की जरूरत पड़ेगी। और एक चीज दिमाग में रहेगा कि डिवाइड सब इसमें आर बटा थ्री होता है तो इसमें जस्ट उल्टा होता है, थ्री आर हो जाता है, है ना। तो यहाँ पे इस तरीके से डाटा निकालना होता है। चलिए अगर प्रोसेस से सॉल्व करना है तो कैसे निकलेगा, चलिए प्रोसेस से अगर सॉल्व करना है तो फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए कि बार फॉर्मूला आपको अलग-अलग वैल्यू निकाल देता है तब फॉर्मूला तो आपको लगाना पड़ेगा। तो चलिए यहाँ पे हम देखते हैं, जैसे कि सपोज that हमने तो यहाँ पे लिख दिया, इसको मान लेता हूँ मैं आर ए, है ना, वैसे ही आर बी आर सी मान लूंगा। तो आर ए कैसे निकलेगा, आर ए का फॉर्मूला क्या होता है, जब डेल्टा का वैल्यू ये वैल्यू निकालना है और ये दोनों तीनों नून है तो हमने बोला था इसको इसको जोड़ दो और फिर इन दोनों को गुणा करके इसको भाग दो, ये भी एक तरीका था। यानी सत्ताईस प्लस सत्ताईस प्लस दोनों का गुना सत्ताईस प्लस गुना सत्ताईस भागा अपोजिट का भागा दे दो, है ना। तो क्या हो गया, इस सत्ताईस से कट गया, सत्ताईस दिया इक्यासी ओम तो सीधे दिख रहा है आर ए। जब आर ए इतना हो गया तो इसका भी कितना होगा, आर बी भी अगर मान लूँ, आर बी और आर सी, तो सबका मान क्या होगा जी इक्यासी, क्योंकि डाटा तो सेम है ना, डाटा तो सेम है। यहाँ भी इसको आर बी मान लूँ और इसको आर सी मान लूँ, कोई दिक्कत है, कोई प्रॉब्लम है, ठीक है ना। आई होप यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। बहुत सिंपल वे में हमने सॉल्व किया और सिंपल है ही, इसमें तो कुछ करना ही नहीं है। तो ये चीज़ें ध्यान दें। और बहुतों का ऐसा भी याद रहता है इस फॉर्मूला को इसमें कन्वर्ट करने के लिए बोला जाता है इस एलिमेंट को लिखना है, यानी इस एलिमेंट को लिखना है, इस एलिमेंट को लिखना है, तो ऐसा करो इसको इससे गुना करो, इसको इससे गुना करो, इसको इससे गुना करो और भागा दे दो इसको अपोजिट से, तब भी चीज़ें वही होती है जो हमको डिराइव किया था उस टाइम आपको ये चीज़ बताया था, ठीक है। तो आई होप यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखता हूँ। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए हमारे पास दिया हुआ है इस पे बेस्ड कि इस बार डेल्टा से स्टार में करना है, डेल्टा से स्टार में कन्वर्ट करना है, लेकिन वैल्यू सेम नहीं है। यहाँ 10 है, यहाँ 5 है, यहाँ 15 है, और बोला गया इसको अगर स्टार में तब्दील कर दिया जाए तो बताइए इसका हर एक एलिमेंट, चाहे वो आर ए है, चाहे वो आर बी है या फिर ये आर सी है, इसका वैल्यू निकालिए। तो हम कह सकते हैं we have to find out, we have to find out, हमें निकालना है find out R A comma R B and R C, इस एलिमेंट को निकालना है, जबकि इस बार तीनों वैल्यू अलग है और जब इससे पहले हमने किया था वो क्या था, तीनों वैल्यू सेम था। तो ऐसे कंडीशन को जब सॉल्व करोगे ऐसे क्वेश्चन को, तो सबसे पहले देखिए आर ए क्या होता है। आर ए के लिए बात की जाए, फॉर्मूला आपको आना चाहिए, कुछ नहीं, यानी बीच वाला एलिमेंट, यानी अगर आप देखोगे ना तो कौन सा एलिमेंट निकालना है, सॉरी कौन सा एलिमेंट निकालना है आपको पता चल जाएगा, यही तो निकालना है जी। तो इसको निकालने के लिए क्या करते हैं, इसका इसका गुना और डिवाइड सब डी टू एस, देखिए डिवाइड सब, तो फॉर्मूला में क्या आ जाएगा हमारा, फॉर्मूला में इसका इसका गुना कर दीजिए, यानी 10 को गुना कीजिए 15 से। इस बार देख के गुना करना पड़ेगा, पहले क्या था किसी को गुना कर देते थे क्योंकि वैल्यू सेम था। इस बार जब इस एलिमेंट को निकालना है जिसका मान आर ए दिया हुआ है, तो हमेशा इधर भी देखना है, इधर इन दोनों का गुना और फिर भागा में सबका जोड़ आएगा, वो सब भागा में जो आएगा वो सबके लिए सेम होगा, लेकिन गुना जो होगा वो डिफरेंट होगा। तो क्या हो जाएगा दस प्लस पाँच प्लस पंद्रह, इसका मतलब फिफ्टी बटा बीस दस तीस, जीरो कैंसिल आउट फाइव बटा थ्री ओम, है ना। और आर बी का मान कोई पूछे तो, आर बी यहाँ से पूछे तो हम कहेंगे ये एलिमेंट पूछ रहे हो, ठीक है, इनका इनका गुना कीजिए, यानी 15 गुना 5 डिवाइडेड बाय, ये तो सब आ जाएगा, जिसका मान कितना होगा जोड़ के जी 30, सबको जोड़िएगा तो डिवाइड क्या होगा 30, तो आप कर सकते हो 15 टू जा थर्टी, यानी यहाँ पे वैल्यू हो गया फाइव बटा टू ओम। चलिए नेक्स्ट कोई बोल रहा है आर सी, तो फॉर्मूला यहाँ पे याद होना चाहिए, फट से लगेगा। अब यहाँ ट्रिक काम नहीं करेगा, यहाँ पे फॉर्मूला पता होना चाहिए, ठीक है ना। तो यहाँ पे फॉर्मूला भी था, तो देखिए फॉर्मूला पता है तो कितना आसानी से बन जाता है चीज़ें, तो टफ नहीं होती, बहुत सिंपल चीज़ें होती हैं, आपको बस मेमोराइज करना होता है थोड़ा थोड़ा चीज़ें। और मेमोराइज करने की बात भी नहीं, जब भी यहाँ का निकालना है इसका इसका गुना करो भागा दे दो, है ना। जब यहाँ का निकालना हो तो इन दोनों को जोड़ दो, इन दोनों को गुना करके यहाँ से भागा दे दो, है ना। star delta अपने आप पता चल जाएगा। नहीं होता है तो इमेज से, इमेज में दिखता है ना, क्योंकि पिक्चर की चीज़ें बहुत ही दिमाग में बहुत दिन तक होती है, तो वो आप आसानी से कर सकते हो। आरसी की बात करूँ, यानी यहाँ के एलिमेंट की, इन दोनों का गुना यानी पंद्रह गुना दस, पंद्रह गुना दस बटा तीनों का सम कितना निकल गया था तीस, यहाँ से ये कट गया कैंसिल आउट, तो हुआ क्या फाइव ओम, है ना, कितना हो गया फाइव ओम। ये इनसे कटेगा ना पाँच या पंद्रह से। तो हर एलिमेंट का वैल्यू अगर आपको लिखना हो तो कैसे लिखोगे आप, आर ए का मान निकला यहाँ पे पाँच बट्टा तीन, आर बी का मान निकला पाँच बट्टा दो और आर सी का मान निकला पाँच ओम। क्लियर, यहाँ तक कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। तो इस तरीके से वैल्यू, डिफरेंट वैल्यू भी दे, अलग अलग डाटा दे, आप कैलकुलेट कर सकते हो, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन लेता हूँ। आ, ये क्वेश्चन भेजा हुआ है मोनू कुमार ने। देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, इस चीज़ को पहले बता देता हूँ। क्वेश्चन में गिवन डाटा जो है उसके अकॉर्डिंग देखिए, क्वेश्चन कह रहा है एक सर्किट है जिसमें यहाँ अप्लाइड वोल्टेज V है, ठीक है। इस क्वेश्चन के अंदर जो दिया हुआ है एक यहाँ पे रेजिस्टेंस का मान है 0.5 ओम। नेक्स्ट है गिवन जो डाटा दिया हुआ है वो है यहाँ पे एक ओम, और नेक्स्ट एक और रेजिस्टेंस है ये भी है एक ओम, इसको आगे की ओर बढ़ाइए, और यहाँ एक रेजिस्टेंस का मान है एक ओम, है ना, एक ओम। और फिर यहाँ पे जो डाटा दिया हुआ है इसको यहाँ से कनेक्ट कर दिया गया है। और पूछ रहा है यहाँ से जब ऐसा सर्किट है तो ऐसे सर्किट में बताइए आर इक्विवेलेंट क्या है, है ना। डाटा यही दिया गया है कि ऐसे सर्किट का आर इक्विवेलेंट क्या है। देखो मोनू कुमार, मैंने पहले ही बोला था जब क्वेश्चंस ये सब अपने आप बनने लगेंगे, बस वो चीज़ का वेट करो, उस टाइम का वेट करो, क्योंकि star delta आपने पढ़ा ही नहीं था, आपको लगा कि रेजिस्टेंस पढ़ लिया तो सर्किट बन जाएगा, पर इस टाइप का क्वेश्चन फंसाते हैं कहीं ना कहीं आपको star delta के टर्म में। तो चलिए हम वहाँ पे देखते हैं कि कैसे इस टाइप के क्वेश्चन को अपने को करना है, ठीक है ना। चलिए, ऐसे क्वेश्चंस कभी सॉल्व नहीं होते, यानी रेजिस्टेंस चाहे आप कितना भी पढ़ लोगे तो ये क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए star delta ही नीड होती है, इसीलिए ये क्वेश्चन आपसे नहीं बना होगा। चलिए यहाँ क्वेश्चन जब आप सॉल्व करेंगे ना, देखिए कैसे ऐड करोगे, जब इसको यहाँ से जोड़ने की कोशिश करोगे, इसमें सीरीज में या पैरेलल में तो जुड़ेगा ही नहीं क्योंकि दूसरा वायर निकल गया। इसको जोड़ना चाहो लेकिन उससे पहले ये वायर निकल गया, इन दोनों को पैरेलल करके करना चाहोगे तो लेकिन होगा नहीं क्योंकि इधर वायर निकल गया, यानी ये सॉल्व ही नहीं होता। ये इसलिए सॉल्व नहीं होता कि यहाँ फॉर्मेशन हो रहा है डेल्टा का। ये दिखेगा, प्रैक्टिस करते करते आपको दिखने लगेगा कि यहाँ का फॉर्मेशन जो सर्किट का है डेल्टा का है। मैं बोला था जब क्वेश्चन star delta बताया था कि जब चीज़ें डेल्टा के अंदर हो तो वो जल्दी सॉल्व नहीं होता, डेल्टा को स्टार में ही कन्वर्ट करना पड़ता है। D to S delta to star में ज़्यादातर क्वेश्चन को सॉल्व करना पड़ता है। स्टार वाले क्वेश्चन तो जल्दी से सॉल्व हो जाते हैं, कोई दिक्कत नहीं, उसमें तो कुछ करना ही नहीं है तो क्योंकि वो सीरीज पैरेलल में जुड़ जाते हैं। लेकिन ये वाला जो होता है प्रॉब्लम क्रिएट करता है। तो ऐसे क्वेश्चन को जब भी आप सॉल्व करेंगे सबसे पहले देखिए आपको देखना आना चाहिए ये वायर शॉर्ट शॉर्ट है, इसका क्या मतलब है। यहाँ पे देखने में आपको लगता होगा कि कुछ भी है नहीं, लेकिन ये वायर अगर शॉर्ट है इसका मतलब ये तार यहाँ से ज्वाइंट है। मैं इसको और रीअरेंज करता हूँ तो ये देखिए आपको डेल्टा बहुत अच्छे से दिखने लगेगा। सर्किट को आपको रीअरेंज भी करना आना चाहिए और ये तभी होगा जब आप प्रैक्टिस शुरुआत में करने लगोगे बहुत ज़्यादा, तो आपको रीअरेंज करने का पता चल जाएगा एक्चुअली रीअरेंज कैसे किया जाता है। अब ऐसे सर्किट में देखिए ये पॉइंट को मैं मानूं P और यहाँ को Q, अगर P और Q मान लिया तो बताइए ये दोनों शॉर्टेड है ना, ये शॉर्टेड है इसका मतलब शॉर्ट वायर यहाँ से यहाँ जोड़ दिया है। कोई शॉर्ट वायर को हटा के इसी को खींच के यहाँ जोड़ दे तो कोई दिक्कत है? कहोगे कोई दिक्कत नहीं। तो नीचे एक पॉइंट है Q, नीचे एक पॉइंट हमारा है Q। इस P को हम यहाँ लाना चाहते हैं ताकि आपको दिख जाए। मुझे तो दिख ही रहा पर आप लोगों को दिखाना है, आप लोग समझ रहे हो इस चीज़ों को, तो इसीलिए आप लोगों को दिखाना। सर्किट में कोई कनेक्शंस चेंजेज ना हो और आपको चीज़ें आसानी से दिख जाए। यहाँ पे मानना है तो और भी मान सकते हो, यहाँ पे ओ आर ये भी डाटा दे दो ताकि चीज़ें आपको और क्लियरिटी से पता चल जाए। ओ यहाँ दे देता हूँ आर, देखिए ये पॉइंट है, ये पॉइंट है, यहाँ से सोर्स वोल्टेज वी लगा हुआ है। क्वेश्चन पूछा है आर इक्विवेलेंट, तो हम वोल्टेज के क्रॉस यहाँ पे देखेंगे कि टोटल यहाँ पे आर कितना होगा। वी को हटाओ, आर इक्विवेलेंट यहाँ पे चेक करेंगे, ठीक है ना। तो आर इक्विवेलेंट जब चेक करना है यहाँ से टोटल इक्विवेलेंट, देखिए चीज़ों को यहाँ से देखना होता है। जब थेवेनिन थ्योरम में जाओगे ना तो वहाँ आर टी एच बोलेगा, है ना, आर टी एच बोलेगा। चलिए हम पहले यहाँ पे देख लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए अब यहाँ पे ओ को पी से कनेक्ट करना है और उसमें रेजिस्टेंस का मान कितना है, एक ओम। हमने P को शॉर्ट है तो P को भी यहीं लेके आए, हमने बोला भाई तू P यहीं आ जा। तो P को जब यहाँ ले आए तो ये पॉइंट खींचा चलाया, ये पॉइंट खींचा चलाया। तो P को जब कनेक्ट करेंगे O से तो बीच में कितने ओम का रेजिस्टेंस रहेगा, हम कहेंगे एक ओम का रेजिस्टेंस रहेगा। देखिए एक ओम का रेजिस्टेंस। फिर कहेंगे आर भी P से कनेक्ट है, अब P तो लगभग वही है जो Q है क्योंकि शॉर्टेड पाथ है, तो इसको भी कहेंगे कितना ओम का रेजिस्टेंस है भाई तू, ये बोल रहा है कि हम भी एक ओम का है।
अब देखिए आपको डेल्टा दिख नहीं रहा क्या, ये डेल्टा कनेक्टेड सिस्टम है और इसको आसानी से सॉल्व नहीं कर सकते जब तक आपको डेल्टा स्टार का कनेक्शन कन्वर्जन नहीं पता हो। अब ऐसे सर्किट को सॉल्व करने के लिए, अब देखिए आर इक्विवेलेंट देखना कहाँ से है, इसको हटा के ये इसके अक्रॉस ही चेक करना होता है। आर इक्विवेलेंट चूंकि यहाँ से देखना है, क्योंकि इसी वोल्टेज को अगर सॉल्व करना होगा कहीं तो इतना रेजिस्टेंस को एक रेजिस्टेंस बनाओगे कि नहीं, आर इक्विवेलेंट बनाओगे, आर इक्विवेलेंट और ये वोल्टेज भी है तभी तो करंट निकलेगा सर्किट का, अगर निकालना होगा तो इन फ्यूचर निकालते तो। तो यहाँ पे आर इक्विवेलेंट का मान किसके बराबर होना चाहिए, इतना रेजिस्टेंस के बराबर, यानी टर्मिनल यहीं से देखना आपको, यहीं से देखना है कि आर कितना है, चीजें क्लियर है ना, यहीं से आपको देखना है जो ये एलिमेंट we है इसके अक्रॉस यहाँ से देखना है इस पैरेलल में कि कितना आर इक्विवेलेंट, इतने के बराबर कितना लिख दूं रेजिस्टेंस तो काम चल जाएगा, सर्किट में कोई चेंज नहीं होगा। तो उसके लिए आर इक्विवेलेंट का डाटा आपको कैलकुलेट करना पड़ेगा और डाटा कैलकुलेट करना पड़ेगा तो आप करिए कि किस तरीके से इसको आप सॉल्व कर पाएंगे। क्लियर है, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। चलिए तो आर इक्विवेलेंट निकालना है तो मैं यहाँ पे रफ भी कर देता हूँ, आप अब यहाँ से आसानी से इस चीज़ों को निकाल सकते हैं। यानी सर्किट हो गया कैसा, यहाँ से चेक करना है, यहाँ से डाटा चेक करना है। अब देखिए ये तभी सॉल्व हो पाएगा, हम यहाँ से देखते हैं, यहाँ से अगर इस सर्किट को देखोगे, यहाँ देखिएगा सर्किट तो star delta में भी बहुत इजी वे में यहाँ पे बन रहा है जी, star delta का कन्वर्जन करने की भी जरूरत नहीं है। देखो तो ये सर्किट कैसा हो गया, जब इसको सॉल्व किया ना, देखो star delta में भी नहीं कन्वर्ट करने की जरूरत है। मुझे लगा कि शायद star delta वाला सीन होगा, लेकिन यहाँ देखिए ये, ये वायर डायरेक्ट इससे कनेक्ट है, इसका मतलब ये दोनों आपस में किस में हो गया जी, पैरेलल में, ये दोनों आपस में किस में हो गया, पैरेलल में। और जैसे ये दोनों पैरेलल सॉल्व होगा ये इसे सीरीज में कनेक्ट हो गया है। बहुत सिंपल है, तो मैं तो ज़्यादा ही टफ सोचा पर ये है नहीं, ये देखो कितना सिंपल है, क्वेश्चंस बहुत सिंपल है। इसको अगर आप सॉल्व करेंगे तो देखिए क्या दिखेगा आपको, ये दोनों आपस में पैरेलल में थे, एक एक पैरेलल में गया तो कितना हो गया 0.5, यानी ये 0.5 ओम होगा कि नहीं, क्यू और आर आपस में पैरेलल में है कि नहीं, ये एलिमेंट देखिए ये और ये पैरेलल में, इसका हो गया 0.5 और यहाँ है जबका 0.5 ओम, और ये तो ज़्यादा ही सोच लिया, ऐसा कुछ था ही नहीं इसके अंदर, है ना। चलिए कोई नहीं, ये है 1 ओम और यहाँ से आपको देखना है। अब सोचिए जब है ये 1 ओम और ये है इतना, तो बताइए इसका वैल्यू और क्या हो जाएगा, इसको और सॉल्व तो किया जा सकता है ना, बिल्कुल किया जा सकता है। देखिए ये दोनों आपस में सीरीज में है तो कितना हो गया, इसके वैल्यू को एक लिख सकता हूँ क्या, 1 ओम सीरीज का वैल्यू जुड़ेगा, यहाँ तक दिख रहा है ना, सीरीज का वैल्यू क्या हो गया, जुड़ गया। सीरीज का वैल्यू जब जोड़ोगे किसके पैरेलल में, 1 के पैरेलल में, किसके पैरेलल में है, इस वन के पैरेलल में है, तो यहाँ से आर नहीं दिखेगा इक्विवेलेंट, यहाँ से आपको कि हाँ सर अब तो दिख रहा है, इन दोनों का पैरेलल आर का इक्विवेलेंट होगा, एक एक का पैरेलल में वैल्यू कितना हो जाता है 0.5 ओम, 0.5 ओम। यहाँ तो कुछ करना ही नहीं था, है ना, वो तो मुझे दिख रहा था ये डेल्टा है, शायद इधर दिमाग नहीं लगाया, तो देखिए डेल्टा दिख रहा था और डेल्टा ये देखिए दिख ही रहा, इसको स्टार बनाएंगे तो तुरंत सॉल्व हो जाएगा। स्टार बनाएंगे तो क्या होता है, यहाँ से यहाँ आता, यहाँ आता चीज़ें, तब भी चीज़ें वही होता, पर लेंथी क्यों करना, चीज़ें तो बहुत सिंपल था, ठीक है ना। तो मुझे नहीं लगता कोई दिक्कत यहाँ तक होना चाहिए, बहुत सिंपल वे में है। चलिए हम आगे और भी देख लेते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन हमने लिया है star delta बेस्ड क्वेश्चन, है ना। ऐसे क्वेश्चंस आपको uh, हर जगह देखने को मिल जाएगा। तो ऐसे क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व किया जाए देखिएगा। यहाँ पे जैसे ही आर इक्विवेलेंट बोला है, इस पॉइंट ए और बी के क्रॉस मान लीजिए आपसे बोला है कि टोटल इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस बताइए। अगर इसको एक में लिखा जाए, इसको आर इक्विवेलेंट एक ही रेजिस्टेंस इतने के बदले लिखना है, तो बताइए इसका मान कितना होगा। तो आर इक्विवेलेंट का मान इतने को पहले इक्विवेलेंट तोड़ना पड़ेगा जो शुरू से पढ़ रहे हैं रेजिस्टेंस में, है ना। अब यहाँ पे देखिएगा, आपने सोचा कि ये पैरेलल में चलो निकाल लेता हूँ, लेकिन यहाँ पैरेलल में है नहीं, इसके बीच इधर ये आ जा रहा है रेजिस्टेंस। अगर इसको सीरीज में जोड़ना चाहेंगे तो बीच से एक वायर निकल जा रहा है, इधर से भी आप सोचोगे सेम प्रोसेस हो रहा है। तो ऐसे क्वेश्चन चाहे कितना भी कर लोगे ना, अब ये दोनों का पैरेलल में चाहोगे इसको निकालना, लेकिन बीच से एक वायर निकल गया। निकल तो तभी सकता था ना जब ये नहीं होता तो ये दोनों जुड़ के इसके पैरेलल में हो जाता, लेकिन ऐसा चीज़ नहीं है। जब ऐसा नहीं हो रहा है, आसानी से नहीं सॉल्व हो रहा है, तो जरूर कहीं ना कहीं ना star delta का लोचा होगा और चीज़ें डेल्टा में रहता है इसीलिए फंसती हैं। चलिए यहाँ पे दिखाता हूँ मैं किस तरीके से ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करना हो ना, तो आप हमेशा वैल्यू लिख लिया कीजिए, यानी आप Numerical डाटा डाल दीजिए कि जैसे कि यहाँ पे P, इस पॉइंट को Q, sorry यहाँ P, इस पॉइंट को Q, इस पॉइंट को R और इस पॉइंट को S। अब देखिएगा चीज़ें किस तरीके से सॉल्व हो जाते हैं। यहाँ देखिएगा आपको ये डेल्टा दिख रहा है ना, देखिए एक पॉइंट, यहाँ दूसरा पॉइंट, तीसरा पॉइंट, डेल्टा दिख रहा है। चलिए मैं सॉल्व करता हूँ। यहाँ पे देखिए आसानी से किस तरीके से सॉल्व हो जाएगा ये। इसको Q और R को बीच में रखिए, Q और R को बीच में रखिए, जिसका रेजिस्टेंस का मान कितना है जी, आप कहोगे तीन ओम, सबका मान तीन ही ओम है, इसका मान तीन ओम है, ठीक है। अब देखो अगर मैं S यहाँ लिख दूं, S यहाँ लिख दूं तो देखिए R से S कितना है, R से S है तीन ओम, R से S है तीन ओम, और Q से S भी कितना है तीन ओम, Q से S भी कितना है तीन ओम, ठीक है। S वाले पॉइंट से ही अपने को B से जोड़ना है, यहीं से आर इक्विवेलेंट एक, एक छोड़ यहाँ पे पकड़ना है। दूसरा चलिए P लिखना है, P पॉइंट यहाँ पे है, P किससे जुड़ा हुआ है, Q से तीन ओम का रेजिस्टेंस है, P Q से जुड़ा हुआ है तीन ओम के रेजिस्टेंस से, P R से जुड़ा हुआ है तीन ओम के रेजिस्टेंस से, P R से जुड़ा हुआ है तीन ओम के रेजिस्टेंस से। चलिए हो गया ना काम, देखिए हो गया आपका काम, और यहाँ पे आर इक्विवेलेंट आपका निकल जाएगा। अब सोचिएगा यहाँ पे हुआ क्या, देखिए मैं तो जा रहा था आर इक्विवेलेंट निकालना, यहाँ पे क्या हुआ, आप यहाँ डेल्टा स्टार कन्वर्ट करोगे तब भी चीजें निकल जाएंगी। देखिए बहुत आसान, यहाँ से दो रास्ते निकल रहे हैं आपके, या तो इसको स्टार में कन्वर्ट कर लीजिए तब चीज़ सॉल्व हो जाएंगी, क्योंकि ऐसे तो ये सॉल्व होगा नहीं, यहाँ ये दोनों कैसे आ गए, बीच में रेजिस्टेंस हो गया, ठीक है ना। तो यहाँ से दो मेथड बनते हैं, दो मेथड क्या है मैं दोनों मेथड बताता हूँ। पहला method, first method, method one, method first है ना, ये मेथड कहता है या तो आप डेल्टा को स्टार में कन्वर्ट करिए, और डेल्टा को स्टार में जैसे कन्वर्ट करिएगा ये ऐसे आएगा तो क्या हो जाएगा, ये दोनों सीरीज में जुड़ जाएंगे, ये दोनों सीरीज में जुड़ जाएंगे, फिर इसके सीरीज में जुड़ जाएंगे, ऐसे हो जाएगा। दूसरा मेथड कहता है कि देखो भैया जब ऐसा सर्किट आपने देखा तो ऐसा सर्किट कैसा भी दिखता है, कई बार, कई बार क्या दिखेगा ही आपको, जब सर्किट आपने मेजरमेंट ठीक से पढ़ा होगा तो ये दिखने लगेगा ब्रिज। क्लियर है? मेजरमेंट जब आप पढ़ते हो है ना, क्लास में आगे आपने देखा होगा कि मैंने मेजरमेंट के अंदर सारा चीज़ डिस्कस करा है, ठीक है ना। तो मेजरमेंट में आप देखोगे तो ये दिख जाएगा ब्रिज, जबकि अपोजिट आर्म से, ये अपोजिट आर्म है ना इसका, है ना, अपोजिट आर्म से ये इसमें साथ जुड़ा हुआ है, अपोजिट आर्म से ये जुड़ा हुआ है, इसका मतलब श्योर ये ब्रिज का फॉर्मेशन कर दिया और दिख भी रहा ब्रिज। तो ब्रिज में क्या होता है, कहता है अपोजिट आर्म्स का गुणनफल इसका इसका और इसका इसका जब आपस में बराबर हो, अपोजिट आर्म का गुणनफल जब अपोजिट आर्म का गुणनफल जब आपस में बराबर हो तो ये माना जाता है कि इससे बीच वाले जो एलिमेंट है उससे कोई करंट फ्लो नहीं करता। ये तो प्रूफ भी है, है ना, मेजरमेंट के अंदर हम लोग करते हैं तो प्रूफ भी है। तो यानी इससे अगर कोई धारा प्रवाहित नहीं होता, इसका मतलब है ये कैसा बिहेव करता है, एज ए ओपन सर्किट। कैसा बिहेव करता है, एज ए ओपन सर्किट। तो समझिए अगर ब्रिज से लेके चलेंगे तो इसका मतलब इस एलिमेंट को हटा दीजिए। ओपन सर्किट मतलब जब कोई धारा प्रवाहित नहीं कर रहा, इसका मतलब ये देखिए दो तार ऐसे ऐसे जुड़े हुए हैं तो कोई धारा प्रवाहित नहीं हो रहा, इसका मतलब ओपन है। क्लियर है? तो चीजें को समझिए, ओपन हो गया, ओपन हो गया तो देखिए क्या हो गया, तीन और तीन आपस में सीरीज में हो जाएगा, इसको हटाओगे जैसे तीन तीन आपस में छः और ये भी तीन तीन आपस में छः, छः का पैरेलल इक्विवेलेंट कितना हो गया टोटल तीन ओम। तो ऐसे ही ब्रिज से दिख रहा है। तो यहाँ से दो मेथड बन रहे हैं, उसको हम सॉल्व एक बार कर लेते हैं। दोनों मेथड आपको दिखाता हूँ और दोनों मेथड से सेम वैल्यू आएगा, लेकिन जो आपको इंस्टेंट दिखे कि किससे हम सॉल्व कर सकते हैं आसानी से, वो आप पहले करिए। तो चलिए हम करते हैं इस चीज़ को। देखिए बड़ी आसानी से चीज़ से दो मेथड आपको दिखने लगेंगे। तो ये सब चीज़ें हैं, सब सब्जेक्ट पे थोड़ी सी कमांड ठीक ठाक हो तो आपको चीज़ें बहुत अच्छे से दिखने लगेगा। हम दोनों मेथड से करने की कोशिश करते हैं और आपको दोनों मेथड आना भी चाहिए। चलिए मेथड वन, आपको मेथड वन लेके चलता हूं। कौन सा? ब्रिज मेथड से।
बाय ब्रिज मेथड। यहाँ से ब्रिज मेथड ये क्योंकि ब्रिज जैसा दिख रहा है, बाय ब्रिज मेथड ब्रिज जैसा दिख रहा है, क्या दिख रहा है आपने मेजरमेंट में बहुत अच्छे से हमने करा रखा है इन सब चीज़ों को, है ना, बहुत बेहतरीन तरीके से करा रखा। आप देखना इन सब चीज़ों को तो आपको सब चीज़ पता लग जाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे क्या है, जब आप इस चीज़ों को देखोगे तो यहाँ पे क्या है, ब्रिज मेथड से हमने बोला कि ब्रिज मेथड से सर्किट के अंदर क्या हो जाएगा, अब कुछ करना ही नहीं आपको, यहाँ रेजिस्टेंस लगाइए, ब्रिज मेथड जैसे दिखेगा जब इसका गुण, चलिए प्रूफ के साथ दिखा देता हूँ, तो आप लोग शायद ब्रिज किसी ने नहीं पढ़ा होगा तो मैं बता देता हूँ। देखिए क्या होता है, जब अपोजिट आर्म्स का गुणनफल, जब सर्किट ब्रिज जैसा दिखे, ये ब्रिज है, देखिए ये दो टर्मिनल से पूछा गया डाटा और जो रिमेनिंग रेजिस्टेंस कनेक्ट है वो इस वाले से कनेक्ट है, ये इस वाले से कनेक्ट है, पूछा इस वाले से, तो ये ब्रिज जैसा है, किसा है, ब्रिज जैसा है, ठीक है। तो चलिए हम इस चीज को सॉल्व करते हैं एक बार। यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे क्या होगा, जब इसको मैं सॉल्व करूंगा तो ऐसे कंडीशन में ये कहता है अपोजिट आर्म्स का गुणनफल, यानी इसको इसके साथ गुना करिए तो क्या हो जाएगा, three cross three, three cross three बराबर किसके हो जाएगा जी, इसके अपोजिट आर्म्स का गुणनफल। अगर ये होता है यानी नाइन बराबर नाइन, सो हम कह सकते हैं ब्रिज कैसा इंडिकेट कर रहा है, ब्रिज इज बैलेंस. ब्रिज कैसा है जी, बैलेंस है। अगर बैलेंस होता है तो सर्किट तुरंत सॉल्व कर लीजिए ऐसे। देखिए जब ब्रिज बैलेंस होता है तो सर्किट को फटाक से सॉल्व करना है, ये लिया ये लिया, है ना, थोड़ा अच्छे से कर देता हूँ। जब यहाँ पे करोगे तो ये एलिमेंट तो ओपन हो गया है ना, तो यहाँ पे लिखिए थ्री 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 और थ्री। अब देखिए ये दोनों सीरीज में और ये दोनों सीरीज में, तो ये बन जाएगा छः और ये बन जाएगा छः, और छः छः का पैरेलल इक्विवेलेंट कितना बन जाएगा जी, थ्री ओम। छः का पैरेलल में आधा कितना हो जाएगा, थ्री ओम। क्लियर है? तो एक थ्री थ्री ओम आंसर आ गया। फर्स्ट मेथड से आंसर कितना आया जी, आंसर आपको हो गया थ्री ओम। चलिए star delta कन्वर्जन करें क्या, उससे भी उतना ही आएगा, कन्वर्ट करके देख लेते हैं, आपको पता चल जाएगा कि ये सही हो रहा है कि नहीं। चलिए दूसरा मेथड से जाते हैं star delta कन्वर्जन से। अब ये यहाँ तक तो चीज़ें बना था, अब सेकेंड मेथड से देखते हैं, इससे आंसर आ गया हमारा कितना, थ्री ओम आंसर है। चलिए मेथड टू की बात करता हूँ, मेथड टू की बात करता हूँ, समझिएगा। अब क्या है, आपको ये दिख रहा है तीनों रेजिस्टेंस, तो हमने क्या करना है ऐसे कंडीशन पे, पेन क्यों नहीं चल रहा है, आ, ऐसे कंडीशन में चलो नहीं चल रहा, इसी से काम चलाता हूँ मैं, समझिएगा। अपने को क्या करना है, रफ कर देता हूँ थोड़ा सा, समझिएगा।
अपने को क्या करना है, यहाँ से एलिमेंट लिखना है, स्टार में तभी तो बदलेगा, है ना। अब जब ये एलिमेंट डालना है, यानी Q और R की अगर बात करूं, Q और R की बात करूं, तो यहाँ से तीन जो एलिमेंट है ये रिप्लेस होगा, ये जो तीन एलिमेंट है ये रिप्लेस होगा क्यू आर के जगह पे, और इससे पहले वाला एलिमेंट तो रहने देता हूँ, ये और ये P के साथ जैसे जुड़ा हुआ है, P के साथ एक तीन ओम का है और ये भी तीन ओम का है, कोई दिक्कत ही नहीं है यहाँ पे, है ना, ये तीन तीन ओम का है। ये वाला रिप्लेस हो जाएगा, यहाँ पे एक आएगा, एक यहाँ, एक यहाँ रेजिस्टेंस आएगा। तो तीन जब डेल्टा को जब स्टार में करेंगे डी टू एस में जाएगा तो डिवाइड होता है, तो समान वैल्यू है तो कितना से तीन से, यानी यहाँ एक एलिमेंट का मान जो आएगा, समझिएगा एक पॉइंट बीच में बन जा रहा ओ, तो ओ एक ऐसा पॉइंट है, ओ यहाँ पर इस क्यू से चीज़ें जुड़ेगा एक रेजिस्टेंस जिसका मान होगा एक ओम, आर से ओ पे जुड़ेगा जिसका मान होगा एक ओम। एक ओम कैसे आया जी, क्योंकि star delta कन्वर्जन में जान रहा हूँ, डेल्टा से स्टार में हो जा रहा है तो आर डिवीजन हो जाता है, डी टू एस में जा रहा है, D to delta to star, तो डिवीजन सब है ना, तो डिवीजन का चीज आएगा। यहाँ से यहाँ जोड़ूंगा मैं एक ओम का, और ये किससे कनेक्ट है, एस से। अब देखिए चीज़ें वही मांग रहा है कि नहीं, ये पॉइंट है ए और ये पॉइंट था बी, बोलिए चीज़ें वही है कि नहीं, कन्वर्ट हो गया। अब देखिए चीज़ें कितनी आसान है, ये किसके साथ है, तीन एक चार, और यहाँ इसके साथ सीरीज में है कि नहीं, ये सीरीज में आ गया, तो क्या दिखेगा आपको, चलिए इसको सॉल्व कर देता हूँ। और अब तो आपको बन भी जाना चाहिए, एक दिख रहा है चार ओम, चलिए एक दिख रहा है चार ओम पी के पास है ना, फिर दूसरा कितना दिख रहा है चार ओम, दूसरा कितना दिख रहा है चार ओम, ठीक है ना, और चार ओम दिख रहा है। और यहाँ तक जब आओगे इस पॉइंट पे, ओ पॉइंट पर, इसको ओ मान लेता हूँ, ओ पॉइंट पे वो कितने से जुड़ा हुआ है, एक ओम से, कितने से जुड़ा हुआ है, एक ओम से, दिख रहा है ना आप लोगों को, ठीक है ना। अब देखिए ये चार चार आपस में क्या दिखेगा जी, पैरेलल में, चार चार आपस में क्या दिख रहा है, पैरेलल में, तो क्या हो गया उसका दो, इसको एक लिख सकता हूँ, यानी ये दो और प्लस एक। अब देखिए सर्किट कैसा दिख रहा है, दो और एक एक, ये दो हो गया, एक एक हो गया, तो मिल के कितना हो गया जी, थ्री ओम, मिल के कितना हो गया, थ्री ओम। तो चाहे star delta कन्वर्ट करके करिए, लेकिन मुझे star delta कन्वर्जन से पहले दिख गया था ब्रिज मेथड, तो हमने वैसे सॉल्व किया। लेकिन अगर एग्जाम में आपसे पूछता है, कभी मेंस टाइप के कन्वेंशनल टाइप का पेपर वगैरह में पूछता है, तो आपको अगर बोलता है star delta से कन्वर्ट कीजिए तो star delta से कन्वर्ट करिए। लेकिन जब ट्रिकी क्वेश्चन हो, ऐसे क्वेश्चन डायरेक्ट दिख जाए और बोले सिर्फ आंसर देना है, तो हम कन्वर्ट करने के लिए जाएंगे, लेकिन तुरंत देखेंगे तो ब्रिज बन रहा है। जब ब्रिज बनेगा तो फटाक से आप आंसर कर देंगे और पहले ही तीन ओम निकाल देंगे, है ना। तो ये चीज़ें कब आती हैं, प्रैक्टिस से, है ना। तो ये चीज़ें रिलेट होता है एक किसी नॉर्मल थियोरेटिकल पेपर से और किसी कॉम्पिटिटिव से कि क्या एक डिमांड होती है चीज़ों की। तो I hope यहाँ तक कोई प्रॉब्लम आपको नहीं रहा होगा। नेक्स्ट क्लास में फिर कंटिन्यू करेंगे। आज के लिए इतना ही। Good luck, have a nice day.